हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Today we are going to start with our inductive effect. पिछली क्लास में लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि जो हमारी स्टेबिलिटी होती है वो चार चीज़ों पर डिपेंड करती है, inductive effect, resonance, hyper conjugation and electromeric effect. चारों अपने आप में बेटा बहुत ज़्यादा important है और आज हम फर्स्ट स्टार्ट करेंगे दैट इज inductive effect. बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन वाला टॉपिक है ये, बच्चे कंफ्यूज रहते रहते हैं 24 घंटे के भैया ये वाला आंसर ठीक होगा कि ये वाला आंसर ठीक होगा। तो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन इस टॉपिक से क्रिएट होती है क्योंकि आपको कहीं पता नहीं लगता कि कहाँ पर आपका प्लस आई इफेक्ट लगेगा, कहाँ पर आपका नेगेटिव आई इफेक्ट लगेगा। पहले तो मैं आपको इंडिविजुअल क्वेश्चंस कराऊंगा और उसके बाद जैसे रेजोनेंस आ जाएगा, हाइपर कॉन्जुगेशन आ जाएगा, इलेक्ट्रोमेरिक आ जाएगा, तो उनके बेसिस पे आपके आंसर्स क्या आएंगे उनकी भी बात हम करेंगे। और अगर आपको चारों को कंपेयर कराया जाए तो चारों में से कौन सा डोमिनेटिंग होगा, कौन सा आपका ज़्यादा डोमिनेट नहीं करेगा, किसके बेसिस पे आंसर करेंगे, तो ए टू जेड चीज़ें मैं आपको कराने वाला हूँ। तो जो आपकी हालत आजकल ये है कि जो आप कंफ्यूज हो जाते हो क्वेश्चन में, उसके बाद आपके पास कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगी, नो लॉन्गर कंफ्यूज, आप कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने inductive Effect से। अगर मैं inductive Effect की बात करूँ ना, तो पहली बात अगर मैं पूछूं ना inductive Effect क्या होता है, तो आप क्या बोलेंगे कि ये अगर मैं पूछूं इसका रीजन क्या है कि ये आता क्यों है, तो इसके पीछे सिंपल सा रीजन आप क्या बोलेंगे कि inductive Effect आने का सर रीजन क्या है, due to the difference in, due to the difference in electronegativity. जहां पर भी सर आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होगा या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आएगी, वहां पर आपका inductive Effect लगेगा। क्या मतलब है सर इस बात का? ये देखिए ऐसा है, जैसे मान लीजिए आपका Carbon है और Carbon के साथ आपने क्लोरीन को लगा दिया, तो क्लोरीन क्या है आपका, एक इलेक्ट्रोनेगेटिव आपका एटम है ना, तो ये क्या करेगा, ये अपनी तरफ ना इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करता है और इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करने की वजह से इसके ऊपर ऐसा डेल्टा नेगेटिव लिखा जाता है। डेल्टा नेगेटिव का मतलब होता है पार्शियल नेगेटिव चार्ज। और नेगेटिव अगर इसने इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचने की कोशिश करी है, यानी इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आया, यानी डेल्टा पार्शियल नेगेटिव, मतलब इसने पूरे अपने पास इलेक्ट्रॉन नहीं रख लिए हैं, ये कोशिश कर रहा है कि मैं इसको इलेक्ट्रॉन खींचे जाऊं, तो इसको टेम्पररी इफेक्ट के नाम से भी आप बोल सकते हैं। हालांकि आपका inductive Effect होता परमानेंट है, बट आपको वो बात मैं बता दूंगा। तो अभी तक मैंने आपको क्या बताई कि सर inductive Effect आता कहाँ पे, क्योंकि जहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होता है। इसने इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करी, इसके ऊपर इसलिए नेगेटिव चार्ज यानी पार्शियल नेगेटिव आ गया। अब Carbon ने इलेक्ट्रॉन दिए ना अपनी तरफ से, तो इसके ऊपर क्या आ जाएगा, पार्शियल पॉजिटिव आ जाएगा। समझ में आ गई वाली बात? तो पहली चीज मैंने आपको बता दिया कि डिफरेंस इन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होने से ही आपका क्या आता है बेटा, inductive Effect आपका लगता है।
पहली बात क्लियर हो गई, क्लियर वाली बात, ठीक है। यही बात फिर मैंने आपको बताई कि इलेक्ट्रिक इफेक्ट का आने का रीजन क्या है, क्योंकि यहाँ पर से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होता है, इसी वजह से आपको यहाँ पे दिखता है, ठीक है। इस बात में कोई डाउट नहीं। अच्छा, हुआ क्या है सर इसके अंदर, यहाँ पे बेटा क्या हुआ ना, जैसे आपका ये अगर मैं बात करूँ सेकंड पॉइंट के अंदर, तो सेकंड पॉइंट के अंदर आप क्या बोल सकते हो कि यहाँ पे बेटा पार्शियल शिफ्टिंग हुई है। अगर रीजन पूछे ना Inductive Effect का एग्जैक्ट रीजन क्या होता है, तो एग्जैक्ट रीजन क्या होता है कि सर यहाँ पे आपकी पार्शियल शिफ्टिंग हुई है। पार्शियल शिफ्टिंग किसकी? पार्शियल शिफ्टिंग सर आपके सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स की, सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स की, किसकी तरफ? टुवर्ड्स मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम। अब सर इस लाइन का मतलब क्या है? इस लाइन का मतलब आप ऊपर से भी समझ सकते हैं कि यहाँ पे Inductive Effect में हुआ क्या। पहली बात तो Inductive Effect आया कब, कि जब यहाँ पे सर डिफरेंस इन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी था। और Inductive Effect में हुआ क्या कि यहाँ पे सर पार्शियल शिफ्टिंग हुई, मतलब पार्शियल आपका इलेक्ट्रॉन्स गए किसके, सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स गए किसकी तरफ, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव की तरफ। जैसे Carbon और क्लोरीन है आपका, तो यहाँ पे मोर इलेक्ट, यहाँ पे ये क्या है बीच में अगर आप बात करें, यहाँ पे मैं डार्क कर रहा हूँ, ये सिग्मा बॉन्ड है, और सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स किसकी तरफ गए थे, क्लोरीन की तरफ गए थे। और क्लोरीन की तरफ क्यों गए थे, क्योंकि ये क्या था आपका, इन दोनों के कंपैरिजन में हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव था, और हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से इसके ऊपर क्या आया था आपका पार्शियल नेगेटिव, और इसके ऊपर क्या आया था आपका पार्शियल पॉजिटिव। समझ में आया? तो यही चीज मैंने आपकी लिखी है कि Inductive Effect का आने का रीजन डिफरेंस इन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और यहाँ पे होता क्या है कि यहाँ पे पार्शियल शिफ्टिंग होती है किसकी, सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स की, किसके टुवर्ड्स, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के टुवर्ड्स। क्लियर हो गई बात? ये बताओ क्लियर पक्का? चलो थर्ड पॉइंट बेटा, जो आपका Inductive Effect होता है ना, ये आपका तीन या चार Carbon के बाद ना कंसिडर नहीं किया जाता। मतलब फॉर एग्जांपल जैसे मैंने आपको बोला यहाँ पे तीन Carbon है, तो अगर इस वाले Carbon पे अगर मैं Inductive Effect ले रहा हूँ तो यहाँ पे आपका Inductive Effect इन दोनों का ले सकते हो, बट जैसे ही आपके यहाँ पे तीन चार Carbon हो जाएँगे, ऐसे आपने करा चार Carbon, अगर उसने क्या करा, इसने अपना नेगेटिव लिया डेल्टा नेगेटिव, और इसका क्या किया डेल्टा पॉजिटिव, बट एक दो तीन, तीन Carbon या चार Carbon के आसपास अगर मैं पूछूं इस Carbon पे Inductive Effect कुछ लग रहा होगा, तो आप बोलोगे सर इसके ऊपर कोई भी Inductive Effect नहीं लग रहा होगा। तो मैं आपको क्या बात बोलना चाह रहा हूं, मैं आपको यहाँ पे ये बात बोलना चाह रहा हूं कि भैया आपकी जो Inductive Effect है, जो आपका Inductive Effect है, ये किस पे डिपेंड करता है बेटा, आपके डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। ये किस पे डिपेंड करता है, आपके डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। अच्छा जी, कैसे डिस्टेंस पे डिपेंड कर रहा होगा आप खुद देखो, जैसे जैसे आप Carbon इस वाले मेन वाले Carbon से आप दूर जा रहे हो, डिस्टेंस बढ़ा रहे हो, तो Inductive Effect आपका लगना बंद हो रहा है। तो आप यहाँ पे क्या याद रख सकते हो, आप ये बोल सकते हो कि सर जो मेरा Inductive Effect है आपका, वो आपका इन्वर्सली डिपेंड करता है डिस्टेंस पे। कैसे मतलब कि सर अगर आप वहां पे डिस्टेंस को बढ़ाते जाओगे तो Inductive Effect आपका लगना बंद हो जाएगा। क्लियर? ये तीन पॉइंट क्लियर हो गए। तो क्या क्या पॉइंट बताया कि भैया Inductive Effect आता क्यों है, it is arises due to difference in electronegativity. दूसरा बात कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मतलब Inductive Effect में होता क्या है कि सर यहाँ पे पार्शियल शिफ्टिंग होती है। किसकी शिफ्टिंग होती है? पार्शियल शिफ्टिंग होती है किसकी? सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स की। और किसके टुवर्ड्स, किसके, किसकी तरफ होती है ये शिफ्टिंग? कि आपका जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है उसकी तरफ आपकी शिफ्टिंग होती है। और ये चीज मैंने आपको यहाँ पे बता दी, ठीक है। तीसरी चीज मैंने आपको क्या बताई कि Inductive Effect हमारा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस के, कि तीन से चार Carbon, या कि तीन चार Carbon की बात करें, तीन से चार Carbon के बाद ये Inductive Effect आपका काम करना बंद कर देता है। क्लियर हो गई वाली बात, ठीक है। ये तीन कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए आपको, ठीक है। It is, ये आपकी एक बहुत नई चीज है, तो there is a great new thing, तो इन तीनों चीजों के बारे में आप ध्यान रखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। अब अगर मैं बात करूं Inductive Effect, तो आपको हर जगह दो टाइप के Inductive Effect मिलेंगे। एक मिलेगा आपका प्लस आई और दूसरा मिलेगा नेगेटिव आई। ये दोनों एकदम भाइयों की तरह है ना, ठीक है। दो भाई हैं जिनकी अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स आपकी हैं। तो ये दो ब्रदर्स हैं आपस में जिनकी हम बात यहाँ पे करने वाले हैं कि प्लस आई Inductive Effect कहाँ लगता है और नेगेटिव आई Inductive Effect कहाँ लगता है, ठीक है। प्लस आई का मतलब क्या होता है और नेगेटिव आई का क्या मतलब होता है? प्लस आई का मतलब होता है जहां पे आपके इलेक्ट्रॉन्स डोनेट किए जाते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने कहा Carbon है और क्लोरीन है, ठीक है, यहाँ पे दो लगा दिया, तो इन ये Carbon और ये Carbon है, तो ये क्या कर रहे हैं, आपके इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट कर रहे हैं। किसको डोनेट कर रहे हैं यहाँ पे अगर मैं पूछूं, इलेक्ट्रॉन्स को पार्शियली डोनेट कर रहे हैं। किसको डोनेट कर रहे हैं? आपके क्लोरीन को डोनेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे Carbon और Carbon ये कौन सा नेचर दिखा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेट करने का दिखा रहे हैं, इसलिए ये कौन सा दिखा रहे हैं आपका इफेक्ट, यहाँ प्लस आई इफेक्ट दिखा रहे हैं। और जबकि बात करूं मैं क्लोरीन की, कि क्लोरीन इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, तो क्लोरीन कौन सा इफेक्ट दिखा रहा है, माइनस आई इफेक्ट, ठीक है। तो काम इलेक्ट्रॉन्स की एक्सचेंजिंग का ये कर रहे हैं, ये पर ये क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने का काम कर रहा है, ठीक है। और ये क्या कर रहा है, आपके इलेक्ट्रॉन देने का काम कर रहा है, इलेक्ट्रॉन गिविंग का काम कर रहा है। और इलेक्ट्रॉन गिविंग का मतलब कैसे, पार्शियली दे रहा है, परमानेंट ट्रांसफर नहीं हो रहा, पार्शियली आपका दे रहा है। क्लियर हो गई वाली बात। अच्छा, एक बात और मैं यहाँ पे बता दूं कि अगर आप ये बात कहीं जगह पढ़ेंगे कि ये चीज़ गलत होती है, बट मैं आपको एग्जैक्ट चीज़ बताता हूँ कि जो बेटा आपका Inductive Effect होता है ना, जो आपका Inductive Effect होता है ना, ये आपका परमानेंट इफेक्ट होता है। एक बार क्वेश्चन पूछा भी गया है कि Inductive Effect आपका कैसा होता है, तो आप क्या बोलेंगे, it is a permanent effect. Inductive effect जो है हमारा वो कैसा होता है, परमानेंट इफेक्ट होता है। मतलब एक बार किसी चेन में अगर आ गया, ये इंट्रोड्यूस हो गया, तो ये हमेशा रहेगा। ऐसा नहीं कि रेजोनेंस के साथ आपका चला जाएगा, नहीं, ये हमेशा आपका रहेगा। ठीक है, तो प्लस आई नेगेटिव आई हम दोनों के बारे में बात करेंगे। पहले हम प्लस आई के बारे में थोड़ी बातें चल रहे थे। तो प्लस आई का मतलब क्या है बेटा, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, कि जो आपके इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं। जैसे मैंने फॉर एग्जांपल आपको बोला, जैसे Carbon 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 ये लगा हुआ है, ठीक है, और यहाँ आपने क्लोरीन लगा दिया, तो ये हो गया क्लोरीन हो गया, ये हो गया, ये आपके सारे Carbon हो गए। ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं, और ये इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट अपने पास इलेक्ट्रॉन्स को खींचता है। तो ज-, अगर यहाँ पे पूछूं मैं इलेक्ट-, आपका प्लस आई इफेक्ट किसने दिखाया, तो आपने अभी मुझे बोल दिया था कि सर ये जो Carbon है इन्होंने कौन सा दिखाया, आपका प्लस आई इफेक्ट दिखाया। तो Carbon का प्लस आई इफेक्ट दिखाने का मतलब क्योंकि इन्होंने इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट किया, किसकी तरफ किया, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम की तरफ। तो प्लस आई सीरीज का मतलब यही है कि जो आपके इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करते हैं, जो आपको देते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, प्लस आई इफेक्ट ग्रुप्स बोलते हैं। इनका एक पूरा ऑर्डर है और ये ऑर्डर आपको एक बार याद रहेगा ना तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। ये मेन ऑर्डर आपको ऐसा सच याद करने की जरूरत नहीं है, बट जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके दिमाग में क्लियर पिक्चर इन ऑर्डर की होनी चाहिए। ठीक है, तो क्या ऑर्डर है वो आपके सामने ये है कि सी एच टू हो गया, एन एच हो गया, ये इलेक्ट्रॉन्स का ऑर्डर दिया हुआ है कि यहाँ पे आपका इन ये वाला आपका हो गया कि ये वाले इनसे अच्छा आपका ये दे रहा होगा, ठीक है, फिर आपका ये दे रहा होगा, फिर ये चीज़ें, ये ऑर्डर है आपका। अब ये कैसे कहाँ यूज हो सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपको मैंने एक क्वेश्चन ये दिया, मैंने यहाँ पे दे दिया और मैंने कह दिया ये चीज़ है, मैंने आपको ऐसा कुछ लिख के दे दिया, एक ये दे दिया आपको मैंने, इसको थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, हम्म, हाँ मैंने आपको एक ये ऑर्डर दे दिया और एक मैंने आपको मान लीजिए ये दे दिया, ये दे दिया। अब मैंने कहा बताओ भैया इन दोनों में से प्लस आई इफेक्ट इस वाले Carbon पर, नीचे बेंजीन हटा देते हैं, बेंजीन से थोड़ा कॉन्सेप्ट चेंज हो जाएगा ना, बेंजीन हटा देते हैं। मैंने आपको ये दोनों ग्रुप दे दिए, मैंने कहा बताओ भैया इस वाले Carbon पे और इस वाले Carbon पे दोनों में से किसके पास ज़्यादा प्लस आई इफेक्ट मिल रहा है। तो आप क्या बोलोगे, यहाँ पे सर एक Carbon दो Carbon प्लस आई दे रहे हैं, यहाँ पे आपके तीन Carbon प्लस आई दे रहे हैं, तो यानी इस वाले Carbon पे आपका ज़्यादा प्लस आई ग्रुप मिल रहा है। ठीक है, तो देखो ये वाला इन दोनों में बात की जाए तो ये वाला आपका पहले रखा गया है, समझ में आ गया। अगर आपने इसको किसी और ग्रुप के साथ अटैच कर दिया, मान लो यहाँ पे मैंने क्लोरीन और यहाँ पे भी मैंने क्लोरीन के साथ अटैच कर दिया, मैंने कहा बताओ क्लोरीन को प्लस आई इफेक्ट कौन सा ग्रुप ज़्यादा दे रहा होगा, तो ये वाला ग्रुप आपका प्लस आई कम दे रहा होगा और ये वाला आपका ग्रुप प्लस आई ज़्यादा दे रहा होगा। क्यों दे रहा होगा, क्योंकि सर यहाँ पे तीन Carbon एटम है और यहाँ पे आपके दो Carbon एटम आ रहे हैं।
समझ में आ गया? तो इस तरीके का ये ऑर्डर है जो आपको याद होना चाहिए। तो ये ऑर्डर आपके सामने स्क्रीन के ऊपर आया हुआ है, इसका थोड़ा बहुत आइडिया रहेगा आपको तो बहुत सही रहेगा। बाकी CBSE के अंदर आपका ये वाला और ये वाला और ये वाला, इन तीनों के ऑर्डर आपको पता होनी चाहिए कि कौन सा पहले आता है कौन सा बाद में। और इसका भी एक एग्जाम्पल कराऊंगा तो वो भी आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। अब ये एक ऐसी चीज़ है, अगर इसको आप याद रखेंगे तो एग्जाम में पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ज़्यादा एडवांटेज मिल सकती है, ठीक है। कॉन्सेप्ट से भी आप कर सकते हैं, बट थोड़ा सा कंफ्यूजन वाले जब क्वेश्चन आ जाएंगे ना, जैसे IIT, JEE मेंस या NEET में, तो आप वहाँ कंफ्यूज हो सकते हैं। तो उसके लिए आप इसको अपने दिमाग में रखेंगे, ठीक है। चलो अब आपके सामने देखो यही ऑर्डर को मैंने कंटिन्यू करा है, इसको आप देख लेंगे। इसके अंदर जब हम क्वेश्चन करेंगे तो क्वेश्चन के अंदर मैं ये ऑर्डर को यूज करूंगा। एक यहाँ पे मैं एक एक्सेप्शन आपको ये वहाँ पे पॉइंट बता रहा हूँ, ये आपको काफ़ी बुक्स में देखने को नहीं मिलेगा, कि जो हमारा बेंजीन होता है ना, जो आपका बेंजीन होता है वो बेंजीन आपका मोर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप के अंदर आता है। बेंजीन आपका मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव के अंदर आता है एज कंपेयर टू इथीन। ये बात ध्यान रखना, इथीन और बेंजीन इन दोनों में अगर कंपेयर किया जाए कि भैया कौन सा आपका अच्छा इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, तो बेंजीन आपके इलेक्ट्रॉन को बहुत अच्छा डोनेट करता है। ये एक एक्सेप्शन है जो आपके शायद NEET में या किसी एंट्रेंस एग्जाम में पूछा गया था। तो ये आपकी एक important थिंग थी जिसको आप याद रख सकते हैं, ठीक है। It is a one of the important thing to remember, इसको आप कर सकते हैं याद, ठीक है। अब हम बात करते हैं स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायंस की। उसके अंदर मैं आपको कुछ रूल्स बताने वाला हूं और रूल्स आर द रूल्स, तो आप रूल्स को याद रखेंगे क्योंकि if you if you are gonna remember the rules then you can easily solve any question, कि आप क्वेश्चंस को आराम से कर लेंगे जब तक आपके पास रूल्स होंगे। तो क्या कहते हैं रूल्स, पहले हम बात करते हैं Carbocation के लिए। तो पहली बात की जाती है स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation, मतलब सी प्लस। सी प्लस आपको पता होगा कि Carbon के ऊपर जब भी पॉजिटिव चार्ज आ जाता है तो उसको हम Carbocation बोलते हैं, ठीक है। ये बात मैं आपको ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ लेक्चर्स में। अब देखो यही है कि हम किसकी बात करने वाले हैं, कैटायंस की बात करने वाले हैं। क्यों कैटायंस एनायन से क्यों डिफरेंट होते हैं? Because they have positive charge. ये पॉज लिखा है थोड़ा फनी बनाने के लिए, but you know it has a positive charge. तो what is the rule number first? तो फर्स्ट रूल के ऊपर हम चलते हैं। फर्स्ट रूल क्या कहता है? फर्स्ट रूल कहता है कि आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी Carbocation की जैसे इंक्रीज होगी आपकी स्टेबिलिटी भी डिक्रीज होगी। क्या मतलब बोला सर मैंने कि एज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी, आपके Carbocation की, Carbon के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, Carbocation की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जैसे आपकी इंक्रीज होगी उसकी वहां पर बेटा स्टेबिलिटी भी डिक्रीज होगी। क्या मतलब है सर, आपने ये क्या बात लिख दी, इसका थोड़ा सा डिटेल में बताओ, समझ लो, कोई नहीं। ये लिखा मैंने यहाँ पे, जैसे एग्जाम्पल से लिख लेते हैं, एग्जाम्पल से चीज़ें ज़्यादा क्लियर होंगी आपको ना। लो जी, एक एग्जाम्पल हमने लिख लिया। अब मैंने पूछा कि बताओ भैया इन तीनों में से कौन सा स्टेबल है, तो आपने देखा कि यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। अब पॉजिटिव चार्ज है आपका, तो आप यहाँ पे मैंने पूछा आप मुझे बताएं कि इन तीनों में से कौन सा ज़्यादा स्टेबल आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो आप स्टेबिलिटी के लिए क्या बोलेंगे, मैंने अभी आपको यहाँ पे स्टेबिलिटी के लिए एक चीज़ बताई थी। क्या इस चीज़ बताई मैंने आपको स्टेबिलिटी के लिए कि सर यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बोकैटायंस का बढ़ने का मतलब कि स्टेबिलिटी कम हो जाना। अब मेरी बात खुद समझना, यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, सिंगल बॉन्ड दिया है, यहाँ पे क्या दिया है आपको, डबल बॉन्ड दिया है, और यहाँ क्या दिया है, ट्रिपल बॉन्ड दिया है। अगर आपको एक चीज़ याद हो तो मैंने छोटा सा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का कॉन्सेप्ट होता है यहाँ पे कि जहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड होता है ना, वो आपका बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है as compare to second bond, as compare to single bond. ये ऑर्डर आपको शायद पता होना चाहिए, अगर नहीं पता तो कोई नहीं, आप ध्यान रखना। तो यहाँ पे देखना, यहाँ पे अगर आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है तो ये तीन डबल ट्रिपल बॉन्ड का मतलब कि यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पे ये Carbocation से क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन्स को और लेगा, इलेक्ट्रॉन्स को और लेने की कोशिश करेगा। इसका मतलब क्या कि सर एक बंदा जो ऑलरेडी गरीब है, एक बंदा जो ऑलरेडी गरीब है, आप उससे और पैसे छीन रहे हो, आप उससे और पैसे छीन रहे हो, तो गरीब क्या और गरीब नहीं बन जाएगा? क्या गरीब जो होगा वो क्या और गरीब नहीं बन जाएगा? क्या वो और ज़्यादा अनस्टेबल नहीं हो जाएगा? ये पहले ही अपनी ज़िंदगी के अंदर अनस्टेबल था, आपने इससे पैसे और छीन के इसको बहुत ज़्यादा अनस्टेबल बना दिया। समझ में आया कि पॉजिटिव चार्ज के पास पहले ही इलेक्ट्रॉन कम थे, इस Carbon के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होने की वजह से इसके पास पहले ही इलेक्ट्रॉन कम थे। आपने ट्रिपल बॉन्ड यानी इलेक्ट्रोनेगेटिव लगाने के बाद, इलेक्ट्रोनेगेटिव लगाने से आपने इसके अंदर से और इलेक्ट्रॉन खींचने शुरू कर दिए। तो सर एक बात कैसे आपकी जायज़ हो जाएगी, ये चीज़ तो फिर अनस्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो यानी ये वाला क्या हो जाएगा आपका, सबसे ज़्यादा अनस्टेबल हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, सबसे ज़्यादा अनस्टेबल हो जाएगा। ऐसे डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड की बात करें, सर आपने डबल बॉन्ड लगा दिया, पहले वो पॉजिटिव था, आपने इस बार इसके अंदर से और इलेक्ट्रॉन छीन लिए, तो और इलेक्ट्रॉन छीनने की वजह से ये और नेगेटिव हो जाएगा, तो आपका ये ऑर्डर आया। अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आई तो एक और क्वेश्चन ले लो, कोई दिक्कत नहीं। ये लो सर एक और क्वेश्चन ले लेते हैं हम। मैंने लिया यहाँ पे सी पॉजिटिव, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और क्लोरीन, एक यहाँ पे ले लिया C positive, chlorine, chlorine, hydrogen, और एक और ले लिया मैंने C positive, chlorine, chlorine, chlorine. चलो जी, अब तो अब देख के आप आराम से बता पाओगे। अगर मैं बात करूं कि इन तीनों में से कौन सा ज्यादा स्टेबल है या अनस्टेबल है, तो आपने क्या देखा कि सर यहाँ पे सी पॉजिटिव यानी Carbocation आ रहा है। Carbocation मतलब कि ये जो बीच वाला Carbon है इसके पास इलेक्ट्रॉन्स कम है, इसके पास इलेक्ट्रॉन्स की मौजूदगी कम है। अब यहाँ पे फर्स्ट वाले केस में बात करें तो यहाँ से आपका इलेक्ट्रॉन खींचने वाला कौन है, क्लोरीन लगा हुआ है, तो यहाँ से एक जगह से सिर्फ इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं। अगर मैं सेकंड वाले केस में बात करूं तो भैया ये वाला तो ऑलरेडी गरीब है, बट इस गरीब से दो लोग पैसे छीनने वाले हैं, इस वाले गरीब से सिर्फ एक लोग पैसे छीनने वाला है, यहां से दो पैसे छीनने वाले हैं। और थर्ड केस में बात करूं तो सर यहाँ पे तो जहां पे जिस भी जगह जा रहा है सब लोग इसके पैसे छीन ही रहे हैं। तो पॉजिटिव चार्ज था और पॉजिटिव चार्ज होने के बाद भी यहाँ पे तीन लोग इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं और यहाँ पे यहाँ से दो लोग इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं और यहाँ पे एक लोग इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं। तो आप खुद सोचो कि भैया उसके पास पहले ही पॉजिटिव चार्ज है। अगर आप लोगों के पास ऑलरेडी, आप मान लो आपके पास पहले ही तीस रुपए हैं, ठीक है, तो फर्स्ट केस के अंदर तीस में कोई, कोई बंदा आपसे दस रुपए ले गया, ये पहले केस की बात करी। दूसरे केस के अंदर एक जगह से बंदा दस रुपए ले रहा है, दूसरी जगह से भी दस रुपए ले रहा है, यानी बीस रुपए खींचे जा रहे हैं। और तीसरे केस के अंदर आपके पास कोई छोड़ ही नहीं रहा, वो पूरे तीस रुपए लेके जा रहा है। तो आप खुद सोचो कि पहले ही आप अनस्टेबल थे, पहले ही आप गरीब थे, और गरीब होने के बावजूद आपसे इलेक्ट्रॉन्स और खींचे जा रहे हैं, तो कैसे बात बन जाएगी, कैसे आप क्या ये बात बनेगी, नहीं बनेगी ना। तो यहाँ पे इस केस के अंदर Carbocation होने के बावजूद, पॉजिटिव होने के बावजूद इससे इलेक्ट्रॉन्स लिए जा रहे हैं। अरे भैया पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन्स दोगे तो इसकी इसका पॉजिटिव चार्ज कम होगा तो ये आपका ज़्यादा स्टेबल होगा, बट नहीं, इससे पॉजिटिव चार्ज से तीन इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट लग गए तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं, जिसकी वजह से ये आपका थर्ड वाला क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हो रहा है और ऑर्डर आपका कुछ ये आ रहा है। फर्स्ट वाले केस में क्या है कि सर यहाँ पे एक ही इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है और जो इलेक्ट्रॉन आपके यहाँ पे खींच रहा है, तो एक खींच रहा है तो ठीक है सर, एक इलेक्ट्रोनेगेटिव खींच रहा है तो यहाँ पे ये ज़्यादा इन दोनों के कंपैरिजन में स्टेबल है, इन इस वाले के और इस वाले के कंपैरिजन में ये स्टेबल है। समझ में आ गया रूल? तो मैंने आपको यही बताया कि अगर आप इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट लगाओगे कार्बोकैटायंस पे, जितने ज़्यादा बढ़ाते जाओगे उतना ज़्यादा स्टेबिलिटी Carbocation की कम होती जाएगी। क्लियर है वाली बात? पक्का? चलो सेकंड रूल पे बात करते हैं। अब रूल नंबर सेकंड क्या कहता है? रूल नंबर सेकंड कहता है कि अगर मान लो कि सपोज करो कि जब आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम हो गई, इफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इज सेम, तब आप क्या करेंगे?
अब सर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम का मतलब क्या है आपका? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम का मतलब कि मान लीजिए जैसे आपने ये करा, आपने यहाँ Carbon लगा दिया, ठीक है, और इसके साथ आपने क्या किया, इसको थोड़ा इस वे में ले लो, थोड़ा सा आपको टर्शरी वाले का आइडिया दे देते हैं। जैसे मैंने आपको ये वाला चीज़ कह दी, ठीक है, ऐसे कर लेते हैं। मैंने आपको कह दिया ये सी एच थ्री, ठीक है, यहाँ पे आपका ये लगा हुआ, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज बना लेते हैं ना, पॉजिटिव चार्ज बना लेते हैं, ठीक है, एक सेकेंड, हाँ, यहाँ पे आपने क्या करा, पॉजिटिव चार्ज बना लिया और ये हाइड्रोजन लगा दिया, ठीक है। आपने पहले पे ये करा, सेकंड पे आपने क्या करा, आपने ऐसा कर दिया, एक जगह सी एच थ्री ग्रुप लगा दिया, एक जगह बाकी दो जगह हाइड्रोजन लगा दिया, और इसमें क्या किया गया आपका, दोनों तीनों तरफ ये लगा दिया गया। क्लियर हो गई वाली बात। और यहाँ पे एक और चीज़ बना लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, इसको थोड़ा सा हटा देते हैं, यहाँ पे एक और चीज़ बना लेते हैं, यहाँ बीच में रह गया Carbon, C H three, C H three और एक एच आ गया। चलिए अब मैंने कहा कि बताइए आपके सामने मैंने दे दिया वन टू थ्री और फोर, मैंने कहा बताओ इन चारों में से कौन सा आपका स्टेबल है, मैंने ये बोला। अब आप यहाँ पे देखिए, अगर चारों की बात करें तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन लेता नहीं तो यहाँ पे नॉर्मल है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे जो सी एच थ्री ग्रुप है, अगर आपको याद हो तो सी एच थ्री ग्रुप का ऐसा होता है इलेक्ट्रॉन देने वाला, तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो इस पॉजिटिव चार्ज की क्या कर रहा है, इस पॉजिटिव चार्ज है इसके पास, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन देके इसको स्टेबल करने की कोशिश कर रहा है। सेकेंड केस के अंदर आपके यहाँ पे दो इलेक्ट दो आपके ग्रुप लगे हैं सी एच थ्री, जो आपके इलेक्ट्रॉन देके इसको स्टेबल करने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पे तो कमाल ही हो गया, यहाँ पे आपके तीन सी एच थ्री ग्रुप लगे हैं जो आपके यहाँ पे इलेक्ट् आपकी इस पॉजिटिव चार्ज को स्टेबल करने के लिए मदद कर रहे हैं या फिर स्टेबल करने का कर रहे हैं। तो आप खुद बताओ फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ चारों में से सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा? तो आप खुद बोलोगे सर जो फोर्थ वन है वो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे इस पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए आपके तीन डोनेटिंग ग्रुप्स लगे हैं, तीन इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स लगे हैं। उसके बाद कौन सा होगा सर ये, क्योंकि यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स लगे हैं, यहाँ पे सर सिर्फ एक लगा है और यहाँ पे तो कोई है ही नहीं, तो ये आपका कुछ ऑर्डर आएगा। समझ में आ गया? तो जितने ज्यादा आपके इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स लगे हों, जितने ज्यादा आपके इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स लगे हों, वो क्या करते हैं, आपके स्टेबिलिटी को बढ़ा देते हैं।
समझ में आ गया? तो यहाँ पे आपके तीन प्लस आई इफेक्ट थे, तीन प्लस आई देने वाले थे, एक दो तीन, यहाँ पे दो प्लस आई थे और यहाँ पे आपका एक प्लस आई था, ठीक है। तो यहाँ पे आप ऑर्डर, यहाँ पे एक चीज और लिख सकते हो नोट में अगर आप लिखना चाहो ना, तो क्या लिख सकते हो कि सर जो हमारी स्टेबिलिटी होती है, किसकी, stability of Carbocation C plus, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है आपके प्लस आई इफेक्ट के, कि जितना ज्यादा अगर आप प्लस आई इफेक्ट दोगे उतना ज्यादा आपका Carbocation स्टेबल होगा। और आपने देखा कि यहाँ पे प्लस थ्री दिया हमने, तीन प्लस आई दिया तो वो ज्यादा स्टेबल हो गया, देखो ज्यादा स्टेबल आया। समझ में आ गई वाली चीज, ठीक है, क्लियर हो गई वाली बात, ठीक। इसका स्क्रीनशॉट आप ले लेना। सो आई होप ये रूल नंबर टू आप लोगों को क्लियर हो गया होगा और ये वाली चीज़ हमने कर ली। अब स्टार्ट करते हैं हम रूल नंबर थ्री से। तो रूल नंबर थ्री बेटा इसका क्या कहता है ना कार्बोकैटायंस का, तो ये कहता है कि आपकी स्टेबिलिटी, किसकी, स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation, वो आपकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है प्लस आई के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है माइनस आई के। अब सर इस चीज़ का क्या मतलब है हमारा ना, देख लो आपने ये चीज़ बनाई ना यहाँ, ये आपने ऐसा बनाया, ठीक है, दोनों क्वेश्चन से आपका करा देता हूँ मैं। ये देखो आपने यहाँ पे क्वेश्चन बनाया, ठीक, ये आपने क्वेश्चन बना लिया, पॉजिटिव पॉजिटिव। अब आप खुद सोचो यहाँ पे अगर मैंने कहा कि यहाँ पे कौन कौन से प्लस आई हैं, एक दो तीन, तो तीन प्लस आई ग्रुप हैं, ये तीन प्लस आई यानी इलेक्ट्रॉन्स दे रहे हैं और इस पॉजिटिव चार्ज को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कितने प्लस आई ग्रुप, एक दो तीन, यहाँ पे कितने हैं आपके दो प्लस आई ग्रुप सर, एक और दो, दो प्लस आई ग्रुप हैं जो इसको कम करने के इलेक्ट्रॉन के चार्ज को कम कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे कितना है, सिर्फ एक है। तो इसकी मैं अगर आपको यहाँ पे बात करूं तो यहाँ पे बेटा आप खुद बताइए कि यहाँ पे आपका एक है, तो इन तीनों में सबसे ज्यादा स्टेबल कौन होगा, इसको मान लीजिए फर्स्ट केस, इसको सेकंड मान लीजिए, इसको थर्ड मान लीजिए। तो इन तीनों केस में सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है कि सर फर्स्ट सबसे ज्यादा stable, then second, then third. तो ये ऑर्डर क्यों आया, क्योंकि सर प्लस आई इफेक्ट जितना ज्यादा था वो आपकी उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी Carbocation की हुई। क्लियर हो गया वाली बात, ठीक है। अच्छा, फिर किसी ने पूछा कि सर यहाँ पे हम प्रायोरिटी किसको दें, सर आपके ये वाला तो हमने क्वेश्चन कर लिया, मान लीजिए सारे ही हटा देते हैं इसको ना, आप इसको नोट कर लीजिएगा ना। यहाँ पे सर आपने बता दिया ये वाली चीज़ हमें बताया स्टेबिलिटी के बारे में कि स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation हमारी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है प्लस आई के और इन्वर्सली होती है माइनस आई के। ये चीज़ मैंने आपको बताई, ठीक है। एक सेकेंड, हम्म, तो मैंने आपको ये चीज़ बता दी कि प्लस आई वाली और माइनस आई वाली। एक्चुअल में क्या है ना कि अभी मैंने ये पूरी वीडियो रिकॉर्ड कर ली थी और ये अभी रिकॉर्ड हुई नहीं, तो डेढ़ घंटे की वीडियो थी और कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हुई, सिर्फ ट्वेंटी, ट्वेंटी मिनट्स की रिकॉर्ड हुई। तो ये मुझे दोबारा रिकॉर्ड करनी पड़ी, so that I was checking कि रिकॉर्ड हो रही है कि नहीं हो रही। ठीक है, चलिए। तो सर अगर अभी तक आपने तीन चीज़ें बताई हमें, एक बताया सर आपने डिस्टेंस के बेसिस पे, दूसरा जो चीज़ बताई सर आपने बताया हमें नंबर ऑफ आई अटैच्ड, कि अगर पॉजिटिव, अगर आपका प्लस आई वाला हो नेगेटिव वाला हो उसका क्या इफेक्ट होता है, और तीसरा सर आपने पावर की बात बताई ना हमें। तो इन तीनों में से सर सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी किसको देंगे आप? मान लीजिए डी, इसको एन बोल लीजिए और इसको पी बोल लीजिए। तो सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी inductive Effect के केस में दी जाती है डिस्टेंस को, उसके बाद दी जाती है नंबर ऑफ अटैच ग्रुप, और लास्ट में आता है पावर। तो डी एन पी आप ऐसे याद कर सकते हैं। अभी हम क्या करने वाले हैं, ये सिर्फ आपके रूल्स थे जो हमने बात करी। अगर आप इन रूल्स को याद रखेंगे that would be really great and it would help you in solving the questions also. ठीक है, अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो then you can comment in the, आप कमेंट कर सकते हैं इन द कमेंट सेक्शन। और इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं important questions. So let's do this and start करते हैं हम अपने important क्वेश्चन की सीरीज जो इसके अंदर आपके प्लस आई के साथ रिलेटेड है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये आया। इस क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व करेंगे आप खुद सोचिए कि सर ये प्राइम, ये आपका फर्स्ट सेकंड थर्ड, मैंने पूछा इन तीनों में से कौन सा स्टेबल है, तो आप क्या बोलेंगे सर यहाँ एक दो और तीन, तीन ग्रुप ऐसे हैं सर जो यहाँ पे क्या शो कर रहे हैं, हमारे प्लस आई शो कर रहे हैं। और यहाँ पे कितने हैं सर, यहाँ पे दो हैं बस, दो प्लस, और यहाँ पे कितना सर एक। तो मैंने अभी आपको बताया कि जो स्टेबिलिटी होती है किसकी, Carbocation की, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है प्लस आई के, है ना, और इन्वर्सली माइनस आई के। तो यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे एक प्लस आई डोनेट करने वाला, तो यानी एक आपका यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो इसकी पॉजिटिव चार्ज को और कम थोड़ा करने की कोशिश करेगा। यहाँ पे दो डोनेट कर रहे हैं तो यहाँ पे दो आपके कम करने की कोशिश करेंगे इस पॉजिटिव चार्ज को, और यहाँ पे तीन डोनेट कर रहे हैं तो तीन पॉजिटिव चार्ज को आपके यहाँ पे कम करने की कोशिश करेंगे। तो जितना ज़्यादा आपका पॉजिटिव चार्ज यानी प्लस आई इफेक्ट होगा वहाँ पे, उतना ज़्यादा आपकी स्टेबिलिटी Carbocation की होगी। तो क्या ये ऑर्डर नहीं आना चाहिए कि फॉर आपका पहला वाला सबसे ज़्यादा स्टेबल, देन सेकेंडरी और देन थर्ड, इन तीनों के कंपैरिजन में। क्लियर हुआ ये वाला चीज़ पक्का? ठीक, क्लियर है वाली चीज़ें, ठीक है। चलो सेकंड क्वेश्चन की इसकी बात करते हैं। अगर मैं इसकी बात करूं तो बेटा इसमें रोल आएगा डिस्टेंस का, कि यहाँ पे आपका लगा है, यहाँ पे आपका Carbon लगा है, देखो यहाँ लगा है, किस पे लगा है आप काउंट कर लीजिए यहाँ से वन टू थ्री, थ्री के ऊपर ही है, और यहाँ से काउंट कीजिए वन टू थ्री फोर, और यहाँ काउंट कीजिए one two three four five six, कितना दूर तक जा रहा है यहाँ पे वाला ग्रुप ना, ठीक है, तो आप देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि तीन से चार Carbon के बाद आपका Inductive Effect काम करना बंद कर देता है। तो इन तीनों में पूछो तो सबसे पास में कौन सा लगा है, ये वाला। तो फर्स्ट वाला आपका ज्यादा स्टेबल, देन सेकंड और देन थर्ड। क्यों हुआ? क्योंकि सर यहाँ पे चार से पांच Carbon के पास है, चार से पांच Carbon पे बात जा रही है, यहाँ से पांच पे छह पे आ रही है, यहाँ पे तीन से चार पे आ रही है, तो ये वाला सबसे पास में है, इस वजह से आपका ये है। और ये बात मैंने आपको बताई थी, डिस्टेंस से आपको जितना ज़्यादा डिस्टेंस बढ़ाते हैं उतना ज़्यादा आपका नेगेटिव आई इफेक्ट या फिर पॉजिटिव आई इफेक्ट, जो भी Inductive Effect की बात करें वो आपका गायब होता रहता है। क्लियर? ये वाला क्वेश्चन भी आप ट्राई कर सकते हैं इसी बेसिस पे। क्यों? क्योंकि सर ये क्या है आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, ये आपका क्या करेगा, माइनस आई लगाएगा। ठीक है, माइनस आई लगाएगा मतलब इसको ज़्यादा अनस्टेबल करेगा। यहाँ पे ये माइनस आई लगाएगा और इसको अनस्टेबल करने की कोशिश करेगा, और यहाँ पर ये भी माइनस आई लगाएगा। तो आपके हिसाब से इन तीनों में सबसे ज़्यादा माइनस आई किस में लग रहा होगा? इस वाले केस में माइनस आई की बात कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि सर ये इसके एकदम डायरेक्टली क्लोज में ही है रिलेशन में, तो यानी इसके ऊपर सबसे ज़्यादा लग रहा होगा। उसके बाद सर इस वाले में, और उसके बाद सर इसमें। तो माइनस आई अगर सबसे ज़्यादा इस वाले में लग रहा है आपका, सबसे फर्स्ट वाले केस में सबसे ज़्यादा लग रहा है, तो यानी ये इलेक्ट्रॉन्स को ज़्यादा अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा होगा और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को खींचने की कोशिश कर रहा होगा, इस वजह से ये क्या हो जाएगा, सबसे ज़्यादा अनस्टेबल हो जाएगा। ये वाला इलेक्ट्रॉन को खींचने की कोशिश कर रहा होगा बट उतनी ताकत से नहीं खींच पा रहा होगा क्योंकि इसका डिस्टेंस दूर हो गया है काफ़ी ना, तो इस वजह से ये आपके इलेक्ट्रॉन को खींचने की कोशिश तो कर रहा होगा बट फर्स्ट वाले के कंपैरिजन में कम इलेक्ट्रॉन खींच रहा होगा, और देन फॉलोड बाय थर्ड। तो आप इन बेसिस पे इन तीनों को आंसर कर सकते हैं। क्लियर? चलो अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। ये वाला क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा important है। अभी मैंने आपको बताया ये क्या है, ये वाला सेकंड ग्रुप और ये आपका टीम ऐसे लगे हुए हैं। आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ऑर्डर। क्या ऑर्डर था कि सर जो ट्रिपल बॉन्ड होता है वो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, डबल बॉन्ड और देन फर्स्ट। ये रूल अभी आपने मेरे से पढ़ा था कि अगर आप वहां पे इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स को ज़्यादा बढ़ाते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम्स आप ज़्यादा लगाते हैं, इस वजह से आपकी स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation बढ़ती है कि कम हो जाती है? सर कम हो जाती है। कैसे? आप देखो यहाँ पे डबल, यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड लगा, तो ट्रिपल बॉन्ड क्या करेगा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन खींचने का ट्राई करेगा, तो इलेक्ट्रॉन खींचने का ट्राई करेगा यानी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, और यानी इस पॉजिटिव चार्ज के ऊपर से और आपके इलेक्ट, आपके इस पॉजिटिव चार्ज को क्या करेगा, और बढ़ा देगा। अगर इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, इलेक्ट्रॉन अगर खींच रहा है तो इस पॉजिटिव चार्ज को क्या करेगा, और तेजी से बढ़ा देगा। ये डबल बॉन्ड भी आपके इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करेगा, अगर ये डबल बॉन्ड आपके इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करेगा बट उस अमाउंट में नहीं खींच पाएगा क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है। ठीक है, तो ये खींचने की कोशिश करेगा, तो यानी इसके ऊपर जो ये पॉजिटिव चार्ज है इसको बढ़ा देगा, ज़्यादा अमाउंट से नहीं बढ़ा पाएगा। और अगर मैं इसकी बात करूं, यहाँ तो डबल सिंगल बॉन्ड है, तो यहाँ पे इस वाले को इतना खींचे नहीं पाएगा।
तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन इसने खींचे, यानी सबसे ज़्यादा अनस्टेबल आपका थर्ड वाला हुआ, तो थर्ड वाला आपका सबसे ज़्यादा अनस्टेबल हुआ, देन फॉलोड बाय सबसे ज़्यादा उसके बाद फर्स्ट और फिर सेकेंड। तो ये आपका कुछ स्टेबिलिटी का ऑर्डर आ गया। समझ में आया वाला क्वेश्चन? ठीक, जितने ज़्यादा क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आप अच्छे बन जाओगे। अब हम बात करते हैं स्टेबिलिटी ऑफ अनाइन के बारे में कि अनाइन के केस में आपकी स्टेबिलिटी के क्या-क्या ऑर्डर होते हैं। बहुत ध्यान से समझना। अनाइन के केस में क्या होता है बेटा, फर्स्ट ऑर्डर क्या हो जाता है कि अगर आप वहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एटम्स की बढ़ा देंगे तो वहाँ पे जो भी आपका Carboanion आने वाला है, Carboanion आने वाला है, Carboanion मतलब Carbon के ऊपर नेगेटिव चार्ज, उसकी स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी आपकी बेटा, बढ़ जाएगी। अब सर ये चीज़ कैसे आ गई, आप खुद सोचो। स्टेबिलिटी ऑफ अनायन मतलब Carbon के ऊपर नेगेटिव चार्ज, ये मतलब होता है। अब सर ये बात आपने कैसे बोल दी, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं तो आप खुद देखो, आपके सामने मैं एक क्वेश्चन लिख लेता हूँ। ये देखो, ये लिखा नेगेटिव, ठीक है, और यहाँ पे लिखा C H three double bond C H negative, यहाँ लिख दिया C H three C H two आ जाएगा ये ना, सी एच टू आ जाएगा, और यहाँ आ जाएगा C H triple bond C negative. अब आप खुद सोचो, यहाँ पे नेगेटिव, यहाँ पे ये, तो इन तीनों में से सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन सा? सर ये वाला आपका सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा। अगर ये वाला सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, उसके बाद ये वाला और फिर ये वाला, तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव ये है, तो ये ज़्यादा इलेक्ट्रॉन खींचने की तरफ कोशिश करेगा, ये वाला भी खींचने की कोशिश करेगा बट इतने अमाउंट में नहीं खींच पाएगा, और ये वाला कम ही खींचेगा। तो ये वाला आपका जब ज़्यादा इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करेगा, इसका मतलब क्या है कि ये ज़्यादा इलेक्ट्रॉन खींचने की वजह से ये आपका इलेक्ट्रॉन ज़्यादा खींचेगा, और इस नेगेटिव चार्ज को अगर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा खींचेगा तो इस नेगेटिव चार्ज को कम कर देगा बिल्कुल। ये काम करेगा, ये भी आपके इस नेगेटिव चार्ज को कम करने की कोशिश करेगा, और ये वाला तो कुछ करेगा ही नहीं। तो जितना ज़्यादा आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम था उस वजह से आपका नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी बढ़ गई। तो इन तीनों में से अगर मैं बात करूं सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा होगा, तो आप क्या कहेंगे, third, second and then first. एक और क्वेश्चन यहाँ पे कर लो, कोई दिक्कत नहीं, आपको क्लियर हो जाएगा। मैंने क्या करा, इस नेगेटिव लगा दिया एच, एच और एच, और यहाँ लगा दिया मैंने सी नेगेटिव, क्लोरीन, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन। मैंने कहा बताओ इन दोनों में से कौन सा आपका स्टेबल है, तो आप क्या बोलेंगे कि सर यहाँ पे आपका क्या लगा है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा है, तो ये इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है तो मतलब यहाँ पे नेगेटिव चार्ज की अवेलेबिलिटी को कम कर रहा है, और नेगेटिव चार्ज की अवेलेबिलिटी को कम कर रहा है यानी Carbon को न्यूट्रलाइज करने की कोशिश कर रहा है। तो इस वजह से आपका अगर मैं पूछूं फर्स्ट सेकंड में से कौन सा होगा, तो सेकंड आपका मोर स्टेबल हो जाएगा देन फर्स्ट में। ये दोनों कुछ बातें थी जो आपको याद रखनी थी। इसके बाद थर्ड ऑर्डर अगर मैं बात करूं, सेकंड रूल के अंदर भी आप यही बोल सकते हैं कि सेकंड रूल के अंदर क्या था कि अगर मान लीजिए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम हो गई, सर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर सेम हो गई तो क्या ऑर्डर आएगा? अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम हो जाती है तो यहाँ पे जो आपका ऑर्डर आता है वो आता है आपका प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। अब सर इसका क्या मतलब है, देख लो, कोई नहीं, यही वाली चीज़ जो आपको मैं पीछे बताने की कोशिश कर रहा था। देखो ना, C negative hydrogen hydrogen, C negative C H three C H three hydrogen, और यहाँ पे क्या करा, C negative C H three C H three और सी एच थ्री। तो अगर यहाँ पे मैं आपसे पूछने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे पूछने की करूँ तो ये क्या है आपका प्राइमरी, ये क्या है आपका सेकेंडरी और ये आपका टर्शरी। आई होप ये चीज़ आपको पता आ गई होगी क्योंकि तीन Carbon से जुड़ा है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, ये तीनों क्या करेंगे, इनका प्लस आई नेचर होता है, ये वाले का भी, ये वाले का भी और ये वाले का। ये तीनों क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे इसके पास। तो नेगेटिव चार्ज ऑलरेडी है इसके पास और नेगेटिव चार्ज बढ़ा देंगे इसके ऊपर। यहाँ पे आपके ये वाले दोनों इस नेगेटिव चार्ज को और बढ़ा देंगे दो अमाउंट से, और यहाँ पे सिर्फ एक बढ़ा पाएगा। तो नेगेटिव चार्ज आप देखोगे अगर इसके ऊपर सबसे ज्यादा नेगेटिव चार्ज इसके ऊपर हो गया, इस वाले केस में सबसे ज्यादा नेगेटिव चार्ज हो गया, और ज्यादा नेगेटिव चार्ज मतलब कि वो क्या हो गया, सबसे ज्यादा अनस्टेबल हो गया, सबसे ज्यादा वो क्या हो गया, अनस्टेबल हो गया। उसके बाद इन दोनों में बात की जाए प्राइमरी सेकेंडरी में, सेकेंडरी और फिर प्राइमरी। तो ये ऑर्डर आपका आता है stability of Carboanion, stability of Carboanion के केस में आपका ये ऑर्डर आता है। और अगर मैं बात करूं Carbocation में, Carbocation में अभी आप मेरे से पढ़ के आए हो, वहां पे ऑर्डर क्या आता है, टर्शरी, सेकेंडरी और प्राइमरी। तो ये दोनों ऑर्डर आपको क्लियर होने चाहिए क्योंकि ये ऑर्डर अभी आपने पीछे मेरे से पढ़ा है। कहाँ पढ़ा था सर, ये वाला ऑर्डर, ये रहा, देख रहे हो ये वाला प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी वाला, ठीक है। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि इन तीनों में से आपका कौन सा सबसे ज़्यादा स्टेबल आ रहा है, देख पाएंगे आराम से क्लियरली, ठीक। तो यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे ऑर्डर क्या आ रहा है आपका, अगर आप बात करें तो ये वाला कौन सा था आपका, ये टर्शरी था, ये कौन सा था आपका सेकेंडरी, और ये क्या था प्राइमरी। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो टर्शरी था वो सबसे ज़्यादा stable, secondary and then primary, इस वाले रूल से आप कर सकते हैं। क्लियर हो गई बात, ठीक है। चलिए, और इन दोनों का आपको मैंने ये बता दिया आपको, ये वाली चीज़ें दोनों बहुत important है, आपसे एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं इन दोनों का ऑर्डर, और आप लोगों को इनके बारे में क्लियर होना ज़रूरी है। Rule number third, rule number third आपका क्या है, जैसे मैंने आपको बताया स्टेबिलिटी ऑफ अनायन के बारे में। अगर आप स्टेबिलिटी ऑफ अनायन की बात करें तो स्टेबिलिटी ऑफ अनायन आपकी डिपेंड करती है, किस पे डिपेंड करती है, माइनस आई पे डायरेक्टली और प्लस आई पे अपोजिटली। क्या मतलब है सर इस स्टेज का, देखो अभी आपको मैंने बताया कि आपका लगा हुआ था यहाँ, लीजिए आपने ऐसे बना दिया और आपने क्या करा, यहाँ पे ये बनाया, क्लोरीन लगा दिया इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला, और यहाँ पे भी आपने ऐसे लगा दिया क्लोरीन और क्लोरीन। और मैंने कहा बताओ इन तीनों में से सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा है, तो आप कैसे बता पाएंगे कि सर यहाँ पे आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने वाला ये, यानी ये माइनस आई इफेक्ट दिखा रहा है, और यहाँ पे आपके ये दोनों माइनस आई इफेक्ट दिखा रहे हैं।
इसका मतलब कि सर आप इन दोनों नेगेटिव दिखा रहे हैं तो यानी ये इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करेंगे। अगर ये दोनों इलेक्ट्रॉन खींचेंगे तो इस नेगेटिव चार्ज को यहाँ पे कम करने की कोशिश करेंगे दो चीज़ों से, और यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो यहाँ पे इस वाले को कम करने की कोशिश करेगा। तो अगर मैं पूछूं इन तीनों में से कौन सा स्टेबल है ज़्यादा, तो आप क्या बोलोगे कि सर थर्ड केस के अंदर सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन आपका खींचा जा रहा है और थर्ड वाले केस के अंदर सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन खींचने की वजह से आपका थर्ड वाला बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। फिर देन सेकेंड, फिर then followed by second and then first, ये आपका कुछ ऑर्डर आ गया। बहुत important है ये वाले तीन ना, आप रूल्स याद रखेंगे तो क्वेश्चन आपसे बहुत आसानी से और बहुत अच्छे से आप सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, चलिए अब इनकी कुछ क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं। जो मैंने आपको रूल बताया आप वही रूल को लगाइए और इस वाले क्वेश्चन को करने की कोशिश कीजिए। वीडियो को पॉज करो और मुझे बताओ कि इन पांचों में से आपका स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या होगा। अभी पॉज करो वीडियो और खुद दिमाग लगा के करो, क्योंकि खुद दिमाग लगाओगे तो ही आप एग्जाम में कर पाओगे, मेरे कराने से कुछ नहीं होगा। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग आप अपना आंसर चेक करेंगे, अगर आप लोगों ने क्वेश्चन किया होगा तो आप आंसर चेक करें अपना। ठीक है, तो यहाँ पे इन पांचों केस में देखिए तो आप ये देखिए कि ये वाला क्या है आपका इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, माइनस आई, माइनस आई दिखा रहा है, तो इसके अंदर इसके पास से इलेक्ट्रॉन कम कर रहा है, दैट इज स्टेबल। यहाँ पे कोई नहीं है, यहाँ पे क्या कर रहा है, ये प्लस आई दिखा रहा है, ये क्या दिखा रहा है आपका प्लस आई दिखा रहा है, यानी इलेक्ट्रॉन इसको दे रहा है और इसको अनस्टेबल बना रहा है, इस वाले को अनस्टेबल बना रहा है। यहाँ पे आपके दो प्लस आई दे रहे हैं, यहाँ पे आपके दो प्लस आई दिए जा रहे हैं और इसको और अनस्टेबल बना रहे हैं। यहाँ पे तो और भी कमाल हो गया, यहाँ पे तीन प्लस आई ग्रुप लगे हैं और जो इसको अनस्टेबल बना रहे हैं। ये वाला रूल वही आ गया, कौन सा sir, stability is directly proportional to minus I और प्लस आई, किस केस में, Carboanion के केस में। तो इन पांचों में से आप बताइए सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा, फर्स्ट वाला कि फिफ्थ वाला? ऑब्वियसली सर फिफ्थ वाला सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। क्यों? क्योंकि सर यहाँ पे नेगेटिव इफेक्ट है, तो प्लस फाइव ये फिफ्थ वाला आपका सबसे ज्यादा स्टेबल। फोर्थ वाले पे कुछ भी नहीं लगा पॉजिटिव या नेगेटिव, इस वजह से। थर्ड वाले के ऊपर एक प्लस आई है इसलिए ज्यादा हो गया। सेकंड वाले पे दो प्लस आई है और फर्स्ट वाले पे तो सर बुरा हाल हो गया, तीन प्लस आई है। इस वजह से स्टेबिलिटी ऑफ Carboanion का ऑर्डर आपका ये आ गया। बताओ क्लियर है कि नहीं, है ना important क्वेश्चन? बढ़िया, मजा आया। चलो आगे अगला क्वेश्चन, ये वाला चीज बताओ। अब आप क्या देखोगे कि सर यहाँ पर भी आपका नेगेटिव आई लगा है, यहाँ पर भी सर नेगेटिव आई है, यहाँ पर भी नेगेटिव आई और यहाँ पे भी नेगेटिव आई, तो सर इनको कैसे डिफ्रेंशिएट करें? अब आप इनको डिफ्रेंशिएट करेंगे डिस्टेंस के बेसिस पे। किसके बेसिस पे करेंगे? डिस्टेंस के बेसिस पे करेंगे।
तो यहाँ पे तो एकदम डायरेक्टली लगा है, डायरेक्टली लगा होने के मतलब कि ये इलेक्ट्रॉन को आपके अपनी तरफ आराम से तीन खींच लेगा। यहाँ पे थोड़ा सा दूर हो गया तो इलेक्ट्रॉन को खींचने में इतना ज़्यादा नहीं कर पाएगा। यहाँ पे तो और दूर हो गया और यहाँ पे तो सर बहुत ही ज़्यादा दूर हो गया। तो इन चारों में से सबसे पास कौन सा लगा, ये वाला लगा है। तो फर्स्ट केस के अंदर सबसे ज़्यादा पास लगा होने की वजह से ये आपका बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ कर रहा है और अच्छे से कर रहा है। उसके बाद सेकंड केस, क्योंकि सर ज़्यादा डिस्टेंस है नहीं तीन Carbon के बाद, फिर आपका थर्ड एंड then फोर्थ, ये आपका यहाँ पे कुछ ऑर्डर आ जाएगा। important क्वेश्चन है, आपसे CBSE के अंदर भी पूछा जा सकता है और आपसे IIT के अंदर तो पूछा ही गया एक बार। क्लियर? चलो आगे चलते हैं। ये वाला क्वेश्चन बता दो, अगर ये वाला क्वेश्चन बता पाओ तो बहुत ईजी है। वीडियो को पॉज करो, खुद करने की कोशिश करना पहले, उसके बाद आप ही सोल्यूशन देखना, क्योंकि मेरे कराने से कुछ नहीं होगा बेटा जब तक आप नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देखिएगा, अब अगर बात करेंगे तो सर यहाँ पे एक दो तीन, तीन माइनस आई दिखाने वाले, यानी तीन माइनस आई दिखाने वाले। और यहाँ पे बात किया जाए तो सर यहाँ पे कितने हैं आपके, दो, और यहाँ पे सिर्फ एक। और अभी आपको पता है कि स्टेबिलिटी के अंदर अगर ये माइनस आई दिखा रहे हैं तो इसका मतलब ये ज़्यादा इलेक्ट्रॉन पुल कर रहे होंगे और इसको ज़्यादा स्टेबल बना रहे होंगे, ठीक है। तो इस केस के अंदर क्या होगा कि सर जो फोर्थ वन है वो सबसे ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, फिर थर्ड और फिर सेकंड और देन फर्स्ट, ये आपका आ जाएगा। अगर आप इसी को थोड़ा सा ऐसा कर दे तो इसको आप थोड़ा सा चेंज कर दें, मैं आपको पॉजिटिव की अगर बात की जाए, पॉजिटिव के केस में आपको भी एक, एक क्वेश्चन करा देता हूँ ना, साथ में कंपैरिजन करके कर लोगे तो और आसान हो जाएगा आपके लिए। कंपैरिजन करके कर लो और आसान कर लोगे, ठीक है। चलो बताओ इस वाले केस के इन चारों में से कौन सा होगा। तो आप क्या बोलोगे पॉजिटिव वाले में कि सर देखो सर यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज में एक इलेक्ट्रॉन खींचने वाला है, अगर ये इलेक्ट्रॉन खींच रहा है तो यानी इलेक्ट्रॉन इसके पास तो ऑलरेडी पॉजिटिव चार्ज है, इसको और गरीब बना रहा है। यहाँ पे सर इसके दो, दो चीज लगी हैं, दो इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ तो इसको और ज्यादा गरीब बनाया जा रहा है। और सर यहाँ तो बहुत बुरा हाल हो गया, यहाँ तो तीन इलेक्ट्रॉन खींचने वाले लगे हैं, तीन नेगेटिव आई वाले लगे हैं, इस वजह से आपके तीन नेगेटिव आई की वजह से ये और ज़्यादा वैसा हो जा रहा है, बहुत ज़्यादा गरीब हो रहा है। तो इसका मतलब स्टेबिलिटी की बात की जाए तो आप फर्स्ट सेकंड थर्ड बोलेंगे, तो इन तीनों में से सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा होगा कि सर फर्स्ट वाला सबसे ज़्यादा stable, then second, then third और देन फोर्थ। अगर आपका इसका मन पे इस वाले लॉजिक से आंसर नहीं था बंद देने का, तो आप किस पे आंसर दे सकते हैं, आप ऐसे आंसर दे सकते हैं कि सर आपने बताया था कि स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation वो डायरेक्टली डिपेंडेंट होती है किसके, प्लस आई के, और इन्वर्सली डिपेंडेंट होती है माइनस आई के।
और ऊपर वाले को किस पे कर सकते हैं कि sir stability of carboanion is directly proportional to minus I upon plus I, दोनों का उल्टा रूल होता है, इन बेसिस पे भी आप आंसर कर सकते हैं। क्लियर? चलो अगला क्वेश्चन। तो यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन थे मैंने आपको सारे करा दिए हैं। अगर आपको और क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर सकते हैं अपने एनसीईआरटी से, अपने और आपने कोई बुक ले रखी हो, अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, मैं आपको आंसर दे दूंगा। If you like our video और आपको थोड़ा सा चेंज पसंद आया हो हमारे वीडियो में तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और आप मुझे बताना कि हम क्या इंप्रूव कर सकते हैं। Thank you so much for watching and if you like our video तो do give the thumbs up and don't forget to subscribe our channel Zila Vigyan. Thank you so much, take care, bye bye.